साम लेकरम, वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल आई कोकिट आज इस रेसिप्ट के मैं अपने सामने हाजिर हो रही हूं यह है क्रिस्पी फ्राइट सीकन, के अपसी स्टाइल क्रिस्पी फ्राइट सीकन, इसे घर में बनाना बहुत ही असान है, जी तो चिकन लेक्स बनाने के इस तरीके से कट्स लगा देंगे, कट्स डीप होने चाहिए, ताके मेरीनेशन अच्छे से हो जाए, जिसमें हम मेरीनेशन वाला मसाला बनाएंगे, सबसे पहले लेंगे नमक, वन टी स्पून, लाल मिर्श, वन टी स्पून, हल्दी, हाफ टी स्पून, ब्लैक पैपर, खुष्क धनिया, वन टी स्पून, ब्लैक पाउडर, वन टी स्पून, कच्छी पाउडर से ही हमारा चिकन सॉफ्ट एंटेंडर होता है, और अंदर तक जूसी रहता है, इसमें आपने इसको जरूर एट करने है, जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून, अब यह हमने दिया है, तो बाउडर, वन टी स्पून, सॉय सॉस, यह दोनों चीजे हम इसमें एड़ कर देंगे, अगर आपके पास लेमन हो, तो फिर आपने लेमन एड़ करना है, सिर्के को एड़ नहीं करना, सारी चीजों को हम स्पून से पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब इस सारे मसाल नहीं को हमो सृजय को हम चिकन पे लगाएंगे, इस तरह से हम सारे मसाले सांदर बागाले, इस तरह ऄ हम सारे चे पे लगा दियंगे, अधर कल लगा लिया था अधर्रक लेसन करिया थे अभी सब्चेनिस्ट करेंगे भैस alors सक साथ इंग्रीृइड सक भी दो अच्छा आइ खॉटके और निया है जितना जादहा उतना जादा च्रिस्पी डेटी चिकन अगरनेगे लगिंघु बनेगा हमारा अंदर तक मैरिनेशन अच्छी होगी तो टेस्ट अंदर तक आएगा और चिकन सॉफ्ट भी बनेगा कच्री पौडर की वजा से आप इसको ओवरनाइट मैरिनेशन भी कर सकते हैं और मिनिमम करनी हो तो आपने 8 से 10 घंटे अजीत आप इवर्स चिकन को मैरिनेट किया वे हमें 8 घंटे हो गये हैं हमने मेदा ले लिया है इसमें 1 टीब पून हमने नमक अप्सक्री और यह हमारे पास ठंडा पानी आपनी इनको हम डालेंगे अब इसे हम पानी में डाल देंगे पानी में डिप करने के बाद हम इसे दुबारा मेदे में डाल के इस पे मेदा बहुत अच्छे से लगा देंगे कोशिच किजिएगा इस तरह का कोई डीप बाउल लीजिएगा जिसे आप मेदे से भर दे ताके चिकन जो है हमारा पैंदे पे ना लगे मेदे में ही पूरा डिप रहे अब इसको अच्छे से हम प्रेस कर देंगे इस तरह के से प्रेस करने से इसके क्रम्स बन जाएंगे जी तो यह आप देख सकते हैं इसके क्रम्स बहुत अच्छे से बन गए हैं इस तरीके से हम सारे चिकन लेक पीस पर यह लगा देंगे कर दिया जाएं चिकन की अब इसको फ्राइ करेंगे ंच भी हमारा फॉल गरम होना चाहिए यह मैंने चिकन लेक पीस लिया और इसको इसमें उने कि दिए वन मिनट तक इसे हम ने शी आंच पर फुल आंच पर फ्राय करना है उसके बाद हम आंच कम कर देंगे इसे चिकन ल जो पताना है तो पताना है गी फुल दरम होना चाहिए एक वन मिनिट इसे हो गया है अब हम आंच वुल कुल हल्की कर देंगे बहुत ही लो आंच वी से देखें कि इतनी हल्की है इस आंच पे अब ये तकरीबन 15 मिनिट तक पतेंगे 15 मिनिट में ये पुल टेंडर भी हो जाएंगे और अंदर तक बिल्कुल पक जाएंगे इसको हल्की आंच पे पकते वे 15 मिनिट हो गए ही तो अबने बहुत ही हल्की आंच पे पकाया था इस दिखेंगे बिल्कुल भी बर्न नहीं हुए इसको अबने इस देखेंगे तो अबने ड़िए प्रिषाओ कर लेते हैं भी आपको दिखाते हैं जी तवीवर्स क्रिस्पे 5 सिकन हमारा रेड़ी है आप इस रेसे के अपने घर में जरूर प्राइ किजिएगा मुझे कमेर्स में जरूर बताइए क्या रेसी पी आपको कैसे लगी इंशालला नेक्स ताइम पिर किसी और रेसी पी किसा थाथ हाविर होंगे तब तक के लिए अल्ला हापेख